स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi technical course में। दोस्तों यहाँ पे आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए अच्छी खासी वैकेंसी, कम से कम यहाँ पे आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए तीन हज़ार वैकेंसी निकाली गई है, सिर्फ सिर्फ आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए। यानी आप कोई भी ट्रेड से आईटीआई किए हो तो आपके लिए यहाँ पे तीन सौ यानी सॉरी तीन हज़ार वैकेंसी निकाली गई है। बहुत बड़ी वैकेंसी है। इसका नोटिफिकेशन लास्ट तक जरूर देखना, पूरा प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा। सैलरी क्या रहने वाली है, कौन कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या रखी गई है, फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, फॉर्म भरने की ओपनिंग डेट क्या है और फीस कितनी लगने वाली, मतलब जो भी डाउट है आपके सारे इसमें क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट। दोस्तों ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वैकेंसी है और ये एटॉमिक एनर्जी के विभाग से निकाली गई है, जो कि है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, यानी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है और ये वैकेंसी महाराष्ट्र की है। अब बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट ये होता है कि सर मैं महाराष्ट्र से नहीं हूँ, मैं राजस्थान से हूँ या मध्य प्रदेश से हूँ या यूपी से हूँ, तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ? तो आपको मैं बता दूँ सबसे पहले कि आप भी फॉर्म भर सकते हो, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, ऑल इंडिया इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें दूसरी बात ये है कि सर इसका फॉर्म कब से भराएगा, तो इसको ओपनिंग जो डेट होगी चौबीस चार दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरना चालू हो जाएगा। चौबीस अप्रैल से आप फॉर्म भरना चालू कर देंगे दस तारीख वो दस बजे से। फॉर्म भरने की जो दोस्तों लास्ट डेट रखी गई है तो पच्चीस पाँच यानी पच्चीस मई दो हज़ार तेईस को बारह बजे से पहले पहले आप फॉर्म भर सकते हो। यानी आप इक्कीस तारीख तक आसानी से फॉर्म भर सकते हो। इक्कीस मई तक बहुत टाइम है आपके पास, आसानी से आप फॉर्म भर लेना। दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है तीन कैटेगरी में वैकेंसी निकाली गई है। पहली कैटेगरी है टेक्निकल ऑफिसर ग्रुप सी की है, जो कि छप्पन हज़ार रुपये यहाँ पे लेवल रहेगा। साइंटिफिक असिस्टेंट बी की निकाली गई है, जो कि पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये पे स्केल रहेगा, यानी सैलरी रहेगी। फिर तीसरी जो वैकेंसी है टेक्नीशियन बी की है और इसमें से इक्कीस हज़ार रुपये सात सौ आपके सैलरी रहने वाली है। तो यहाँ पे जो टेक्निकल या टेक्नीशियन बी की है, इसी में आईटीआई वाले स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आगे बहुत बड़ी वैकेंसी है, आपको पूरा मैं डिटेल से बता दूंगा। फिर दूसरी जो वैकेंसी एक और है जो ट्रेनिंग स्कीम से है, जो कि आपको कैटेगरी वन कैटेगरी टू पर रखा जाएगा और कैटेगरी टू में ही आईटीआई वाले स्टूडेंट आते हैं। और यहाँ पे कैटेगरी टू की बात करें तो दो हज़ार नौ सौ छियालीस यानी दो हज़ार जो नौ सौ छियालीस पद हैं ये टोटल आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए हैं। और आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए जो सर, सैलरी रहेगी तो बीस हज़ार से लेकर बाईस हज़ार रुपये तक रहेगी। फर्स्ट ईयर आपकी बीस हज़ार रुपये सैलरी रहेगी। जो सेकंड ईयर सेकंड साल रहेगा तो आपकी बाईस हज़ार रुपये सैलरी रहने वाली है। और सैलरी जो दिया जाएगा कि स्टाइपेंड के रूप में आपको फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर सैलरी दिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपका तीसरा साल चालू होता है तो आपको फुल सैलरी सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे मिलने वाली है।
यहाँ पे फर्स्ट नंबर वैकेंसी की जो डिटेल दिया है, टेक्निकल ऑफिसर ग्रुप सी के दिया गया है। टेक्निकल ऑफिसर में यदि आप फॉर्म भरना साथ चाहते हैं, यदि आपके पास डिग्री है तो आप इसमें से अप्लाई कर सकते हैं। जैसे बी है, बी टेक है, एम एस सी है, बी एस सी है, कंप्यूटर साइंस से है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका पूरा नोटिफिकेशन मेरे TELEGRAM channel पे अपलोड है, आप आसानी से वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। फिर इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ जो सेकंड नंबर की वैकेंसी है, साइंटिफिक असिस्टेंट की है, जो बी ग्रुप की है। और यहाँ पे जो मांगा गया है बीएससी है, आपके पास डिग्री है, आप बीएससी कंप्लीट कर लिए हैं होम साइंस से, तो आप अप्लाई साइंस जो साइंटिफिक है तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आते हैं टेक्निकल बी। टेक्निकल बी में सबसे पहले बॉयलर अटेंडेंस की वैकेंसी निकाली गई है। यदि आपके पास टेंथ क्वालिफिकेशन है और बॉयलर अटेंडेंस का सर्टिफिकेट है तो आप आसानी से अप्लाई इसमें से कर सकते हैं। फिर इसके बाद बात कर लेते हैं जो कि आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए है। और आईटीआई वाले स्टूडेंट बहुत टाइम से इंतज़ार किए हैं कि सर मेरी वैकेंसी सबसे पहले बताइए। तो यहाँ पर कैटेगरी जो सेकंड दिया गया है, स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग जो दिया गया है, सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि यहाँ ट्रेड वाइड पोस्ट, सबसे पहले फिटर की बात कर लेते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी टोटल है छः सौ अंठानवे पोस्ट है। टर्नर की टोटल पोस्ट है दो सौ तेरह पोस्ट है। वेल्डर की टोटल पोस्ट निन्यानवे पोस्ट है। मशीनिस्ट की है जो मेंटेनेंस के अठारह पोस्ट है। इलेक्ट्रीशियन के लिए दोस्तों तीन सौ निन्यानवे यानी चार सौ पोस्ट सिर्फ सिर्फ इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए है और इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन वालों के लिए दो सौ छब्बीस पोस्ट है। अब यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन की सबसे बड़ी बात आती है, क्वालिफिकेशन आपके पास कम से कम टेंथ होना चाहिए, जिसमें से साठ परसेंटेज होना अनिवार्य है। सबसे पहले यहीं पे लड़के छट जाते हैं, साठ परसेंटेज लाना मुश्किल पड़ जाता है। तो यदि आपके पास टेंथ में साठ परसेंटेज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके बाद आपका ट्रेड सर्टिफिकेट यानी आईटीआई साथ में कंप्लीट होनी चाहिए इन सभी ट्रेडों में। और आगे ट्रेड है, मैं और आगे ट्रेड की बात कर लेता हूँ, जो से इंस्ट्रूमेंट मशीन है, आर ए सी है यानी रेफ्रिजरेटर जो है, ड्राफ्टमैन है, ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, ड्राफ्टमैन सिविल की भी है, मासूम की है, प्लम्बर की है, कारपेंटर की है, मशीन मोटर व्हीकल की है, डीजल मैकेनिक की है, प्लांट ऑपरेटर की। टोटल वैकेंसी आप देख लेना। इसका नोटिफिकेशन जैसा कि मैंने TELEGRAM channel पे अपलोड कर दिए हैं, पूरा आप देख सकते हो डिटेल में, आप आसानी से इसमें फॉर्म भर सकते हो। Trade certificate, national trade certificate NTC होना चाहिए, आईटीआई पास आउट होना चाहिए स्टूडेंटों को, और नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट एनएसी होना चाहिए, two year duration under apprenticeship. यदि आपके पास अप्रेंटिसशिप है या आईटीआई है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। फिर इसमें से आगे बात कर लेता हूँ कि जो भी है आपका यहाँ पे टेक्निकल ये एज, टेक्निकल ऑफिसर की एज है अठारह से पैंतीस साल, जो साइंटिफिक असिस्टेंट की है अठारह से तीस साल, टेक्निकल बी की अठारह से पच्चीस साल। टेक्निकल बी में आते हैं आईटीआई वाले स्टूडेंट, तो यदि आपका भी एज अठारह से पच्चीस साल के अंदर है तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे क्वालिफिकेशन के बाद जो आपका कैटेगरी में छूट मिलेगी, ओबीसी वालों के लिए तीन साल, एसटी एससी के लिए पाँच साल, पीडब्ल्यूडी के लिए पाँच दस साल और पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए दस साल, पीडब्ल्यूडी एसटी एससी के लिए पंद्रह साल यहाँ पे छूट मिलने वाली है। फिर इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ जो कि आपका यहाँ पे सिलेक्शन मेथड क्या रहेगा। सिलेक्शन मेथड में आपका सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं किसमें, प्रीलिमिनरी जो टेस्ट होने वाला है तो मैथ में बीस क्वेश्चन आएंगे, साइंस में बीस क्वेश्चन आएंगे, जनरल नॉलेज में दस क्वेश्चन ही आने वाले हैं। तो इसी से रिलेटेड आपका रहेगा। Three marks of awareness correct answer, आपका यदि सही आंसर होता है तो तीन नंबर मिलेंगे, गलत होता है तो एक नंबर आपका कट भी जाएंगे इनकरेक्ट में। फिर दूसरा टेस्ट होगा एडवांस टेस्ट होता है, तीसरा होगा स्किल टेस्ट। तीन प्रकार के टेस्ट आपका यहाँ पे लिया जाएगा, तब आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। अप्लाई करने के लिए जो दोस्तों ये दिया गया है लिंक, इस लिंक के माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद जो फीस की बात कर लेते हैं, जो एप्लीकेशन फ़ीस है टेक्निकल ऑफिसर की पाँच सौ रुपये है, साइंटिफिक असिस्टेंट की डेढ़ सौ रुपये है और टेक्निकल टेक्नीशियन बी की है जो आईटीआई वाले स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे सौ रुपये रखा गया है। तो आप आसानी से यहाँ से सौ रुपये पेमेंट करके फॉर्म भर सकते हो। और इसके अलावा कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स के माध्यम से मैं आपको जानकारी दे दूंगा। और इस नोटिफिकेशन को जैसा कि मैं पहले बता दिया था कि उसमें TELEGRAM channel पे अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लेना। तो इसमें ज़रूर आप लोग फॉर्म भरना, या तो इस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो आप अप्लाई करना, क्योंकि तीन हज़ार वैकेंसी आईटीआई वाले स्टूडेंटों के लिए दी गई है, तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, आप आसानी से इसमें अप्लाई कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत।